आमिर खान ने अपनी अपकमिंग फिल्म Laal Singh Chadhha को लेकर एक खुलासा किया है। एक इंटरव्यू में आमिर से सवाल किया गया कि फॉरेस्ट गंप के हिंदी रीमेक में लीड कैरेक्टर सिख ही क्यों बनाया गया। इस पर आमिर खान ने कहा कि टेक्निकली कैरेक्टर तो कोई भी हो सकता था, लेकिन राइटर अतुल कुलकर्णी ने फिल्म की कहानी इस तरीके से लिखी है ताकि वो ऑडियंस के साथ इमोशनली अटैच हो सके। साथ ही आमिर खान ने बताया कि ये फिल्म उन्नीस सौ तिरासी चौरासी में सिख कम्युनिटी की कठिनाइयों के बारे में भी है। आमिर ने बताया, अतुल ने फॉरेस्ट गंप के हिंदी रीमेक में पहले से ही लीड कैरेक्टर को सिख रखा था। जब हमें स्क्रिप्ट मिली तो उसमें सिख कैरेक्टर को लिखा गया था, तो ये हमें नेचुरल सा लगा, इसलिए हम में से किसी ने भी कोई सवाल नहीं किया कि ये सिख क्यों है। अब जब मैंने इस बारे में सोचा तो टेक्निकली Laal Singh Chadhha का कैरेक्टर कोई भी हो सकता था, साउथ इंडियन भी हो सकता था, लेकिन मुझे लगता है कि अतुल ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उन्नीस सौ तिरासी चौरासी के वक्त सिख कम्युनिटी के लिए बड़ा मुश्किल समय था। उस वक्त उन्हें काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था। आमिर ने आगे कहा कि लीड कैरेक्टर को सिख बनाकर अतुल ऑडियंस के साथ एक इमोशनल रिश्ता बनाना चाहते थे। उन्होंने कहा, आप फिल्म में कैरेक्टर से इमोशनली जुड़ जाते हैं क्योंकि आप ऐसी घटनाएं देखते हैं और वहीं से फिल्म आगे बढ़ने लगती है। बॉयकॉट Laal Singh Chadhha के Twitter पर ट्रेंड करने के बाद ऐसी खबरें आ रही हैं कि फिल्म को लेकर बज़ क्रिएट करने के लिए लोगों को पैसे दिए गए हैं। अब इस पर फिल्म के डायरेक्टर अद्वैत चंदन ने रिएक्ट किया है। उन्होंने मीडिया स्टोरी पर लिखा, मुझे पता चला कि आमिर सर को Troll करने के लिए पैसे दिए गए हैं। ये सुनकर बेहद दुख हुआ और ये बिल्कुल अनफेयर है। मैं उन्हें फ्री में Troll क्यों कर रहा हूँ? बता दें, अगर Laal Singh Chadhha बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हुई तो फिल्म को भारी भरकम नुकसान झेलना पड़ सकता है। अगर फिल्म के रिव्यू और शुरू में फिल्म देखने वाले ऑडियंस ने खराब रिव्यू दिए तो फिल्म के लिए 100 करोड़ कमाना भी मुश्किल हो जाएगा। 100 करोड़ पार करने वाली आमिर खान की पहली फिल्म गजनी थी। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।